हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, हम सभी ने मिलकर लास्ट क्लास में कन्वेक्स MIRROR के दोनों केसेस पूरी तरीके से हम लोगों ने पढ़ के अच्छे से डिटेल में उसके बारे में जानकारी हासिल कर ली थी। आज हमें यूजेस, इसके फॉर्मूले और इसके बारे में कुछ नई बातें जाननी है। इसके बाद फिर मैं आपको हो सकता आज रिफ्रैक्शन भी शुरू करवाऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या भाई, यूजेस ऑफ कनकेव MIRROR लिखिए जरा आप सभी, यूजेस ऑफ कनकेव MIRROR ये लिखिए पहले। हाँ जी, लिखेंगे जरा यूजेस ऑफ कनकेव MIRROR. लिखिए, concave mirror are used as concave mirror are used as, first point है ये, concave mirror are used as reflectors in torch, reflectors in torch comma vehicle torch comma vehicle headlight comma vehicle headlight and searchlight and searchlight to get powerful beam of light, to get powerful beam of light, to get powerful beam of light. Second, concave mirror are used as shaving mirrors. Concave mirror are used as shaving mirrors to see a large number to sorry concave mirrors are used as shaving mirrors to see large image of face, to see large image of face, to see large image of face. और third point, last point, concave mirror are used by dentist, concave mirror are used by dentist to see the large image, to see the large image of the teeth, of the teeth of patient, of the teeth of patient. Hindi वाले, हिंदी वाले लिखिए भाई, लिखेंगे अवतल दर्पण का प्रयोग, अवतल दर्पण का प्रयोग टॉर्च, टॉर्च, गाड़ियों की हेडलाइट, गाड़ियों की हेडलाइट और सर्च लाइट में, और सर्च लाइट में रिफ्लेक्टर यानी कि परावर्तक का काम करती है, परावर्तक का काम करती है, सर्च लाइट में परावर्तक का काम करती है। ठीक है जी, सेकंड पॉइंट, परावर्तक का काम करती है। सेकंड पॉइंट, अवतल दर्पणों का प्रयोग, अवतल दर्पण का प्रयोग दाढ़ी बनाने के लिए, दाढ़ी बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है ताकि चेहरे का बड़ा प्रतिबिंब दिख सके, ताकि चेहरे का बड़ा प्रतिबिंब दिख सके। और third point, concave mirror are used, sorry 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 Hindi में अवतल दर्पण का प्रयोग दांतों के डॉक्टर द्वारा भी किया जाता है। अवतल दर्पण का प्रयोग दांतों के डॉक्टर द्वारा भी किया जाता है ताकि वह ताकि वह मरीज के दांत का प्रतिबिंब देख सके, ताकि वह मरीज के दांत का प्रतिबिंब देख सके। ठीक है, और कन्वेक्स, कन्वेक्स का भी लिख लो, कन्वेक्स का भी लिख लो, लिखो कन्वेक्स का लिखो। पहला, convex mirror are used as, convex mirror are used as, convex mirror are used as rearer view, rearer view mirrors in vehicles, mirrors in vehicles मतलब रियरर व्यू क्या होता है, पीछे का, पीछे का क्लियर इमेज देखने के लिए, बड़ा इमेज देखने के लिए भाई क्या यूज करते हैं हम, कन्वेक्स मिरर का। और दूसरा, it is used for, it is used to see erect image, it is used to see erect image. Hindi वाले, हिंदी वाले उत्तल दर्पण का प्रयोग लिखो, उत्तल दर्पण का प्रयोग। पहला, उत्तल दर्पण का प्रयोग गाड़ियों में, उत्तल दर्पण का प्रयोग गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने, पीछे का दृश्य देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, पीछे का दृश्य देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
और दूसरा पॉइंट, यह मिरर, यह दर्पण, यह दर्पण सीधा प्रतिबिंब देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सीधा प्रतिबिंब देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है जी। चलिए अब हम पढ़ने जा रहे हैं मिरर फॉर्मूला। मिरर फॉर्मूला, दर्पण सूत्र। ठीक है बच्चों, दर्पण सूत्र बहुत प्यारा है टॉपिक और पढ़ना जरूरी है क्योंकि न्यूमेरिकल इसी के बेस पे कर पाओगे। फॉर्मूला है वन अपॉन में F is equal to one upon में V plus one upon में you. One upon में F is equal to one upon में V plus one upon U. अब बात आती है F कौन है, V कौन है, U कौन है। तो आइए, F focal length of mirror, दर्पण का फोकस, फोकस दूरी। V, V distance between, distance between image and mirror, प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की दूरी, दर्पण के बीच की दूरी। U distance between image, sorry object, object and क्या भाई, distance between object and object and mirror, वस्तु और दर्पण के बीच की दूरी, दर्पण के बीच की दूरी। ठीक है जी। तो फोकल लेंथ ऑफ मिरर, दर्पण का फोकस की दूरी। ठीक है भाई, मतलब क्या, जो भी मिरर है उसके फोकस की दूरी को एफ। We, we कौन है, मिरर और इमेज के बीच का डिस्टेंस, प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की दूरी। जबकि यू कौन है, ऑब्जेक्ट और मिरर के बीच की दूरी, वस्तु और दर्पण के बीच की दूरी। ये आपका कौन हो गया भैया, यू। और फॉर्मूला हमारे पास क्रिएट होके आया है ये। ठीक, नाउ एक फॉर्मूला अब हमें पढ़ना है, सेकंड, मैग्निफिकेशन।
अरे यार, मैग्निफिकेशन, आवर्धन, सॉरी इधर आएगा आवर्धन। इससे यह पता चलता है कि कोई इमेज बन रही है तो कितनी बड़ी बन रही है, कितनी छोटी बन रही है, ये सारी चीजें, ठीक है। तो इसको m से डिनोट किया जाता है और इसका फॉर्मूला होता है minus V upon U. M का मतलब मैग्निफिकेशन, v और u जानते ही हो, ये रहा। M का एक फॉर्मूला और होता है एच I upon में H O, H I upon में एच ओ। अच्छा, अब इस बात को ध्यान से सुनिएगा आप लोग, एच I upon में एच ओ, इसका कहने का मतलब क्या है भाई? इसका कहने का मतलब क्या है कि भाई m की एक एक फॉर्मूला तो ये है, m का दूसरा फॉर्मूला ये है। अब मुझे एक सिंपल सी बात बताओ, ये भी m के बराबर है, ये भी m के बराबर है, तो क्या है मेरे बच्चों ये दोनों आपस में एक दूसरे के बराबर नहीं होंगे? जी बिल्कुल होंगे। तो minus V upon U H I upon में एच ओ, एक फॉर्मूला ये भी बनता है, एक फॉर्मूला ये भी बनता है। अब बच्चे कहेंगे आपने v बता दिया, u बता दिया, f बता दिया, एच I और एच ओ भी बता दो लगे हाथ, तो लीजिए आपकी सेवा में हाजिर हैं, ठीक है। एच I नाम से क्लियर है, एच का मतलब हाइट ऑफ I image, प्रतिबिंब की ऊंचाई, प्रतिबिंब की ऊंचाई। अगला H O height of image, बिंब, बिंब बोले तो वस्तु की ऊंचाई, वस्तु की ऊंचाई। चलिए ठीक है, नोट कीजिए इन फॉर्मूलों को, नोट कीजिए बच्चों इन फॉर्मूलों को नोट कीजिए, फिर आगे का बढ़ाते हैं। अच्छा एक बात और बता रहा हूं, मिरर फॉर्मूला लिखा है तो यानी ये कनकेव हो चाहे कन्वेक्स हो, दोनों के लिए सूट करेगा, कनकेव हो चाहे कन्वेक्स हो। चलो बच्चों आपने नोट कर लिया होगा।
ठीक है, दोनों मिरर के लिए है प्यारे बच्चों, चाहे कन्वेक्स हो चाहे कनकेव। लेकिन अब अब मैं आपको एक ऐसी चीज पढ़ाने जा रहा हूं बच्चों, जो मैं देखता हूं मोस्टली बच्चे इसको याद करते हैं, रटने की कोशिश करते हैं, और जब ये रटते हैं तो फिर क्या होता है, लगभग लगभग नब्बे परसेंट बच्चे इसको रटते हैं, और जब रटेंगे किसी भी चीज को तो दो दिन का मेहमान होती है वो, दो दिन तो याद रहेगा, तीसरे दिन भैया छू मंतर। और आपको आज याद कराया जा रहा है तो एग्जाम टाइम तक याद रहना चाहिए, कुछ ऐसा सीखो ताकि अगर एक छोटी सी रिवीजन भी कर लो एग्जाम टाइम पे तो आपके दिमाग में वही सारी बातें वापस घूमकर आ जानी चाहिए। तो आइए बच्चों, शायद मुझ, ऐसा मुझे नहीं लगता कि आप में से कोई इसे नहीं जानता होगा, जानते ही हैं क्वाड्रेंट, सेवन चैप्टर की शुरुआत में आता है ये, ठीक है बच्चों। जब ओरिजिन से इस तरफ जाते हैं तो पॉजिटिव वैल्यू, ऊपर जाते हैं पॉजिटिव वैल्यू, इस तरफ आते हैं नेगेटिव वैल्यू, नीचे आते हैं नेगेटिव वैल्यू। क्या मैं बिल्कुल सही हूं? जी। अब अगर मैं कनकेव मिरर के अंदर, अवतल दर्पण के अंदर बात करूं किन की, एफ की, यू की, वी की, एच आई की, एच ओ की, तो भाई ये अपनी अपनी जगह पे क्या करते हैं, ये अपनी अपनी जगह पे क्या करते हैं, ध्यान से देखना। ये है आपका कनकेव मिरर, जी सही बात है, और ये आपको प्रिंसिपल एक्सिस। बच्चों अब एक बात ध्यान से देखना, अगर इसको आप थोड़ा सा इसकी नजर से देखना चाहोगे तो क्या थोड़ा थोड़ा नहीं लग रहा है? जल्दी बताओ भाई, ये अपना वाई एक्सिस वाला, ये अपना एक्स एक्सिस वाला, लग रहा है कि नहीं लग रहा है? जल्दी बता दो, लग रहा है ना? ठीक है, तो भाई जब ये लग रहा है तो बस मुझे इतना पता चल गया है कि जब मैं इस तरफ आऊंगा तो पॉजिटिव होगा, इस तरफ आऊंगा तो नेगेटिव होगा, ऊपर की तरफ जाएगी कोई चीज तो पॉजिटिव होगी, नीचे की तरफ जाएगी कोई चीज तो नेगेटिव होगी। सही बात है। चलो अब चेक करते हैं। अब बच्चों मैं आपको एक मिनट दे रहा हूं, वीडियो पॉज कीजिए और एक मिनट के अंदर कनकेव मिरर में, अवतल दर्पण में जो मैंने आपको छह केस करवाए हैं, कितने केसेस करवाए हैं बच्चों? छह केस करवाए हैं। उन छह के छह केस को एक बार जल्दी से रिवाइज कर लो। क्यों? क्योंकि जब आप वो रिवाइज कर लोगे तभी आपको ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने वैसे भी रिवाइज कर लिया है, लेकिन एक मिनट दे रहा हूं, वीडियो पॉज करके जल्दी से आप उसे रिवाइज करो।
तो चलिए, हाँ भाई आपका समय खत्म हुआ, अब शुरू करते हैं। अब अगर आपने ये केस देख लिए तो पहले तो आपको मैं कुछ खास बता दूं बच्चों, you negative होगा, एच ओ पॉजिटिव होगा। मैं रीजन भी बताऊंगा इसका, रटवा नहीं रहा हूं। U negative, H O positive in all case, in all case, सभी स्थितियों में, सभी स्थितियों में, सभी स्थितियों में, ठीक है, सभी स्थितियों में मतलब क्या, चाहे कोई सा भी मिरर हो, चाहे कोई सा भी लेंस हो, यानी चाहे कोई सा भी दर्पण हो, चाहे कोई सा भी क्या हो भाई लेंस हो, हर केस में u की वैल्यू नेगेटिव ही रहेगी, H O की वैल्यू पॉजिटिव ही रहेगी। रीजन आओ सीखें क्यों नेगेटिव रहेगी। देखो बच्चों, ये था कौन P, ये था कौन F, ये था कौन C। अब देखो कनकेव मिरर की बात अगर मैं आपको बताऊं, कनकेव मिरर में आप जब भी ऑब्जेक्ट रख रहे थे किस तरफ रख रहे थे, इसी तरफ तो रख रहे थे, याद करो। कनकेव मिरर में आप जब भी ऑब्जेक्ट रख रहे थे इसी तरफ रख रहे थे, हाँ कि ना। अब जब कनकेव मिरर में ऑब्जेक्ट आप हर बार इस तरफ ही रखोगे तो इस तरफ की लेंथ, क्योंकि भाई u कौन होता है, u होता है distance between mirror and object. तो इधर की तरफ अगर आप मान लीजिए यहां पे कोई ऑब्जेक्ट रखते हैं तो इसके बीच का जो डिस्टेंस होगा वो किस तरफ जा रहा है, नेगेटिव की तरफ, तो इसलिए u की वैल्यू कैसी रहेगी, नेगेटिव। लेकिन भले ही आप ऑब्जेक्ट को यहां पे अगर रख रहे हो तो डिस्टेंस नेगेटिव है, लेकिन हाइट किधर की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ, और ऊपर कैसा है बच्चों, पॉजिटिव। तो इसका मतलब एच ओ ऑलवेज क्या होगा, पॉजिटिव। तो बच्चों याद रखना, U हमेशा नेगेटिव होता है और एच ओ हमेशा पॉजिटिव होता है in all case, in all case, ये बात ध्यान रखना। अब बात आती है फोकस, तो आप भी देख रहे हो फोकस भी किस तरफ जा रहा है, इस तरफ जा रहा है। तो कनकेव मिरर का फोकस कैसा होता है बच्चों, नेगेटिव होता है। कैसा होता है, नेगेटिव। अब लेकिन मेरे प्यारे बच्चों आप बड़े ध्यान से इसके बारे में देखो, V और एच आई। पहले V के बारे में, V है कौन पहले ये पता करते हैं। तो भैया V तो है distance between image and and mirror, मतलब क्या, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की दूरी, प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की दूरी, इमेज और मिरर के बीच का डिस्टेंस। हाँ जी, तो आ, आप अगर छह के छह केस रिवाइज कर चुके हैं तो आप जरा पहला केस देखिए, P और F। आप पहला केस देखिए, P और F, P और F के बीच में जब आपने ऑब्जेक्ट रखा तो इमेज इस तरफ बना, ठीक है। और उसके बाद आपने जितनी भी भाई P और F के बाद जितने भी केस देखे वो सारी इमेज इस तरफ बनी, ठीक है। तो आपने क्या देखा कि सिर्फ एक ऐसा केस था जो इधर के डायरेक्शन की तरफ बना, यानी कि पॉजिटिव, यानी सिर्फ एक केस में v की वैल्यू पॉजिटिव हुई, बाकी पांचों केस में ऑब्जेक्ट यानी जो इमेज बना वो या तो F पे बना या इनके बीच में बना या C पर बना या C के बियॉन्ड बना या इन्फिनिटी बना, और जो भी बना इस तरफ बना, और इस तरफ कैसी होती है वैल्यू, नेगेटिव। तो यानी v की पांच केस में तो वैल्यू आएगी नेगेटिव, बस एक केस में वैल्यू आएगी पॉजिटिव, और वो कौन सा केस होगा, when object is placed at sorry between P and F, ठीक है जी। यानी V की वैल्यू कनकेव MIRROR में पांच बार नेगेटिव रहेगी, बस एक बार पॉजिटिव रहेगी, कब, जब P और F के बीच में ऑब्जेक्ट को रखा जाए। इसी प्रकार बच्चों H I, अगर हाइट ऑफ इमेज देखो तो एक ही बार इस तरफ ऊपर की तरफ गया है, वरना हर बार आप कोई सी भी पांचों केस के इमेज देख लो वो नीचे की तरफ गया है। किस तरफ गया है, नीचे की तरफ। मतलब हर बार नीचे की तरफ कैसा होगा, नेगेटिव, और एक बार ऊपर की तरफ तो कैसा, पॉजिटिव। यानी एक ही केस में पॉजिटिव होगा, कब, जब वस्तु को P और F के बीच रखा जाए, P और F के बीच रखा जाए, रखा जाए। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत बच्चों नहीं ना? नोट करो इसे, जल्दी जल्दी नोट करो। चलिए देखते हैं अगला लास्ट, इसके बाद लास्ट टॉपिक, फिर हम लोग रिफ्रैक्शन के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। चलो अब कौन सा MIRROR पढ़ने जा रहे हैं हम, अब पढ़ेंगे हम बच्चों उत्तल, ठीक है जी, कन्वेक्स उत्तल दर्पण, ठीक है जी। और उत्तल दर्पण के केस में कुछ इस प्रकार से फिगर बनी थी, पी, एफ और सी, ठीक है जी। हाँ जी, अब देखा होगा बच्चों आपने कि कन्वेक्स मिरर में मैंने सिर्फ और सिर्फ दो केस बनाए थे। कन्वेक्स मिरर में मैंने कितने केस बनाए थे? सिर्फ और सिर्फ दो केस बनाए थे, जिसमें से मैंने आपको दोनों केस में ऑब्जेक्ट इस तरफ ही रख के दिखाया है। और इस तरफ कैसा होता है बच्चों? नेगेटिव, यानी यू तो क्या हो गया? नेगेटिव, और हाइट ऑब्जेक्ट की ऊपर की तरफ तो मतलब पॉजिटिव, तो एच ओ तो ऑलवेज पॉजिटिव। ये दो तो मैंने बताया रखा है फिक्स होंगे चाहे किसी भी केस में आए। अब आता है एफ, तो आप देख रहे हो एफ जो है वो इस तरफ है और इस तरफ कैसा होता है? पॉजिटिव, तो फोकस कैसा आया भैया? पॉजिटिव। We, अगर आप कन्वेक्स मिरर के दोनों केस फटाफट एक मिनट में रिवाइज कर लेंगे वीडियो पॉज करके, तो आप दोनों केस में क्या देखोगे कि इमेज हर बार मिरर के पीछे बना है और मिरर के पीछे कैसा होता है? पॉजिटिव, तो यानी वी भी आपका क्या आया? पॉजिटिव। और जो इमेज की हाइट भी रही वो किधर की तरफ रही? ऊपर की तरफ रही, तो इसका मतलब एच आई भी क्या रहेगा? पॉजिटिव। तो बच्चों कन्वेक्स मिरर में सिर्फ you negative होता है, बाकी सारे क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। बाकी सारे क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। तो प्यारे बच्चों जल्दी से इसे भी नोट कर लो, फिर हम लोग रिफ्रैक्शन की तरफ आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बच्चों, तो आपने ये कर लिया। अब अगला हम करेंगे रिफ्रैक्शन। क्या करेंगे बच्चों? रिफ्रैक्शन। चलिए अब करते हैं हम रिफ्रैक्शन। तो अगला टॉपिक का नाम है आपके सामने रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का अपवर्तन।
प्रकाश का अपवर्तन। ठीक है जी बच्चों, क्या होता है प्रकाश का अपवर्तन, ये सीखते हैं पहले। क्या होता है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट? तो प्यारे बच्चों, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या है? जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाए, जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करे, ठीक है, और अपने एंट्री के बाद उसमें कुछ चेंज देखने को मिले, उसके एंट्री के बाद क्या देखने को मिले, कुछ चेंज देखने को मिले, तो उसे ही क्या कहा जाता है भाई, क्या कहा जाता है? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। या सीधी बात, एक लाइट की एक ऐसी एबिलिटी जो उसे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लेकर जाती है। लाइट की ऐसी एबिलिटी, ठीक है, जो उसे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लेकर जाती है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में लेकर जाती है। तो पहले डेफिनेशन लिख लो, फिर समझते हैं कि आखिरकार हो क्या रहा है। चलिए लिखेंगे जरा, लिखो बच्चों, the change in direction of light, the change in direction of light, the change in direction of light hmm. the change in direction of light when it passes from when it passes from when it passes from one medium to another, one medium to another, it's called refraction of light. It's called refraction of light. It's called reflex refraction of light. ठीक है बच्चों, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। हिंदी वाले जब नहीं, हिंदी वाले लिखेंगे, जब कोई प्रकाश जब कोई प्रकाश दिशा परिवर्तन करते हुए, जब कोई प्रकाश दिशा परिवर्तन करते हुए एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है, तो उसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, तो उसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। ठीक है जी, ये तो हो गई इसकी डेफिनेशन। ठीक है, अब बच्चों अगला आता है कि रिफ्रैक्शन के लिए कौन से दो मीडियम होते हैं भाई। जब कह रहे कि एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहा है तो आखिरकार जरूर वहां पे कोई ना कोई मीडियम तो होगा ही। तो बच्चों यहां पे ना दो ही मीडियम होते हैं, इस चैप्टर के लिए सिर्फ दो ही तरह के मीडियम माने जाते हैं। पहला रेयरर, दूसरा डेंसर। ठीक है जी, रेयरर हिंदी में विरल और डेंसर सघन। बच्चों अब मैं आपको बस इतना बता दूं, अभी इसके बाद ये टॉपिक अभी मैं शुरू नहीं करवा रहा हूं, नेक्स्ट क्लास में ही शुरू करवाऊंगा। फिलहाल बस मैं आपको इतना बता दूं कि भाई रेयरर और डेंसर में इतना सा फर्क है, बस इतना सा फर्क है, ठीक है, बस इतना सा फर्क है कि रेयरर जो होगा और डेंसर जो होगा, इन दोनों के बीच में इनके स्टेट्स बीच में मैटर करेंगे कि अगर कोई चीज सॉलिड है तो कौन ज्यादा सॉलिड है, कौन कम सॉलिड है, यानी किसके पार्टिकल कितने ज्यादा पास हैं और किसके पार्टिकल कितने ज्यादा दूर हैं, ठीक है, और कौन कितना कौन कितना डेंसर बनता जा रहा है, कौन कितना रेयरर बनता जा रहा है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, रेयरर मतलब ये एक सिंपल सा एग्जांपल है, रेयरर मतलब ये जिसमें आप आसानी से मूव कर सको, और डेंसर मतलब ये जिसमें मूव करने में आपको बड़ी तकलीफ हो। तो मुझे एक सिंपल सी बात बताओ, आप तेज किसमें दौड़ सकते हो, हवा में या पानी में? तो आप अपने आप ही बोलोगे जी हम हवा में तेज दौड़ सकते हैं, और आप क्या बोलोगे, पानी में हम धीरे दौड़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि मेरे भाई रेयरर, क्योंकि जो आपका हवा है, एयर है, वो आपके लिए रेयरर है, और जो पानी है अब वो क्या है, डेंसर है। मेरी बात सुनना कि भाई मैंने बोला आप एयर में तेज दौड़ सकते हैं यानी हवा में, या वाटर में, पानी में। तो आपने बोला मैं ना एयर में तेज दौड़ सकता हूं, पानी में स्लो दौड़ूंगा। तो इसका मतलब एयर रेयरर हो गया, वाटर डेंसर हो गया। क्यों? जिसमें तकलीफ होगी चलने में वो आपका डेंसर, और जिसमें आसानी से हो जाएगा वो रेयरर। अब बात आती है वाटर और क्या भाई, वाटर और आइस। अब मैं बोलूंगा अब बताओ किसमें भागना आसान होगा, वाटर में या आइस में? अब आप बोलोगे जी वाटर में भागना आसान होगा, तो इसका मतलब ये अब रेयरर बन गया और ये क्या बन गया, डेंसर। अब आप बोलोगे सर अभी तो वो डेंसर था, ये रेयरर कैसे बन गया? तो मेरे भाई आपको ये एक बात बता दूं, कोई भी चीज कभी फिक्स नहीं है कि वो रेयरर है या डेंसर है। रेयरर और डेंसर का पता हम लोग उसके कंपैरिजन से, उसका कॉम्पिटिटर कौन है उससे पता लगाते हैं। अगर उसके कॉम्पिटिटर में चलना मुश्किल है तो वो डेंसर होगा, और इसमें चलना उसके मुकाबले आसान है तो वो रेयरर होगा। ठीक है, तो दो लोगों के बीच में, दो कंपोनेंट के बीच में आपको कंपैरिजन करना है। जो ज्यादा आसान लगे वो अपने आप रेयरर बन जाएगा, जो ज्यादा भाई टफ लगे वो डेंसर बन जाएगा। अब देखो एक बात याद रखना भाई, आइस भी सॉलिड है, आइस भी सॉलिड है और रूबी, रूबी जो आप लोग भाई अपनी अंगूठियों में पहनते हो वो दोनों के दोनों सॉलिड है, लेकिन इसमें लाइट बड़े आराम से चली जाएगी और इसमें लाइट बड़ी मुश्किल से जाएगी। तो क्या हुआ, दोनों हैं सॉलिड लेकिन इसमें लाइट क्या जा रही है, तेज, तो इसलिए क्या हो गया, रेयरर। ये ये भी सॉलिड है लेकिन इसमें लाइट धीरे जा रही है तो इसलिए डेंसर। तो क्या हुआ, जब भी हम दो के दो कंपोनेंट के बीच में कंपैरिजन करेंगे तो वो बताएगा कि कौन रेयरर का काम कर रहा है और कौन डेंसर का काम कर रहा है एक दूसरे के कंपैरिजन में। हम ऐसा कभी नहीं कह सकते कि वाटर एक फिक्स रेयरर है, आइस एक फिक्स डेंसर है, हम फिक्स कभी नहीं कह सकते। बस दो भी जो हमारे पास कंपोनेंट होंगे उन दो को हम कंपेयर करके देखेंगे कि आखिरकार दोनों कंपैरिजन में कौन रेयरर है और कौन डेंसर है। तो देखो आइस भी सॉलिड, रूबी भी सॉलिड। अभी आइस कैसा था, डेंसर, लेकिन अब आइस कैसा हो गया, रेयरर। क्यों? क्योंकि जब दोनों का कंपैरिजन किया गया तो इसमें लाइट फास्ट थी और इसमें लाइट क्या थी, स्लो। तो इस तरीके से बच्चों हम पता लगाते हैं कि रेयरर कौन है और डेंसर कौन है। तो बस आपको इतना पता लगाना है, जिसमें लाइट तेज वो रेयरर, जिसमें लाइट धीरे वो डेंसर। अब ये लाइट तेज और धीरे कैसे होती है ये सब मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बहुत अच्छे से डिटेल करके बताऊंगा। फिलहाल आज की क्लास में आप इतना नोट कर लें और नेक्स्ट क्लास में हम इससे आगे बढ़ेंगे। तो चलिए यहीं खत्म करते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।